असलाम लेकुम क्या हाल है आप सबका अल्हाद आप सबको अपने हिवस्वान में रखें फोटी स्रेटी में आज एक नहीं रेसिपी वालनट ब्राउनिस के साथ मैं आप से सामने हाजिर हूँ बहुत ही मस्यदार और बहुत ही यह लजीज ब्राउनिस तयार होती है जिसमें नहीं तो अंडो का इसमाल होता है और नहीं आप मखन भी इसमें इसमें इसमाल करते हैं बच्चे भी ब्राउनिस को बना सकते हैं बहुत आसान है इससे पहले किसके इंग्रीडियंट्स किया है मेरे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को है बोस्तों से लिए कर्णे हैं कि कि अ बबद मर रापक्तिक जा नवा नहीं जाने इसेंषा में फॉर्टे सबेन तेन मिझ इसमाल करोंगी और फोटिको उडने वेद किशमिश हैं इसमें थी तेटीस्पून दाचिनी पाॉडर है और दो थीस्पून जो है विवल करके मैं आपके बिकिंग पॉडर लिया है इसके एलावे इसमें तीस्पून कोको पौडर है और यह ब्राउन शुगर है जिसको मैंने यह यह साथ टेबल सपून तू थ़र्ड क और इसके अंदर ये साथ टेबल स्पून यानि टू थर्ड कप ब्राउन शुगर डालेंगे ताकि अच्छी तरह से इसके अंदर मिक्स हो जए साथ ही इसमें आधा कॉप अईल डालेंगे अगर आप मखण इसमाल करें तो उस सूरत में आप इसमें मखण डालेंगे ताकि मखण जो एक पानी गरम होने के साथ साथ डिसॉल्फ हो जाए कि इसके अंदर डाल देंगे मैंने चुणके इसके नदर चीनी पिसी हुई इसतमाल की है इसलिए बहुत जल्दी हो जाएगी चीनी इसके अंदर डिजॉल्ब हो चुकी है अब इसका चुलो में बंद कर देती हूं और इसको ठोड़ा कर लेते हैं यहां एक बड़े बतन के अंदर मैदिकों हम चान लेंगे जो हमने 2 कप मैदा लिया है इसमें कोको पाउडर, बेकिंग पाउडर और दाचिनी पाउडर भी में एक साथ ही डाल दूगी इसको अब चान लेंगे चानने के बाद इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि कोको पाउडर और मैदा बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो जाए साथ ही इसमें हम यह सारे बॉलनिट्स डाल देंगे इसके अंदर जो हमने यह चीनी और ओयल का सीरप त्यार किया है यह इसके अंदर डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और साथ सत इसको मिक्स करते रहेंगे बेटर बहुत अच्छी तरह से इसके अंदर यह तयार हो चुक है ब्राउनिस का इसके कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं कि इस तरह से पॉरिंग कंसिस्टेंसी में यह आ चुकी है अब यहां हमारे पास यह मैंने एक स्टेप जो है वो संचे लिया है जिसके अंदर हम ब्राउनिस को बेक करेंगे इसको मैंने 2-3 टेबल स्पून ऑईल के साथ बहुत अच्छी तरह से चारो तरफ ग्रीस करिए इस ग्रीस के हुए बतन में यह सारा बैटर डाल देंगे यहां देख ची पंद्रा मिनट से गरम हो रही है मेडियम हाँ पे मैंने इसको गरम किया है इसमें हम पहले स्टैंड रखेंगे और स्टैंड के ओपर ब्राउनिस का यहां हम बतन रखतेंगे और इसको मैं बेकल रखतेंगे दस से बारा मिनट के बाद मैं इसको अपचेक कर लेती हूँ चुरी पिलकुल खुश्च है इसका मतलब है कि ब्राउनिस त्यार हो चुकी है अब मैं इसको बाहें निकाल लेती हूँ जब तक ब्राउनीज ठंडी हो रही है हम इसकी आइसिंग तयार कर लेते हैं यहां मेरे पास 50 ग्राम मखन है यह इसको मैं भी इसके कोको पाउडर और आइसिंग शुगर के साथ बीट कर लोगी सबसे पहले मखन को बीट करते हैं मखन को तकरीबन तीन से चार मिनट तक बीट करने के बाद अब इसमें दो टेबल स्पॉन आइसिंग शुगर और कोको पाउडर एक टेबल स्पॉन यहमेज में डाल दूंगी इसे साथ इसको मजीद इसको बीट करेंगे कुश्टे तक कौको पाउडर और चीनी के साथ बीट करने के बाद अब इसमें मैं एक टेब स्पॉन दूट डाल दूंगी और दूट के साथ थोड़ा सा इसको और बीट करेंगे अएसिंग बलकु तैयार है अब सो हम बॉनिस के आप्लाई करते हैं बाउनिस को मैंने पलेट में निकार लिया है अब जो आईसिंग हमने तैयार की है यह आईसिंग इसको पर अच्छे तहा से सप्रैट कर देते हैं सारी ब्राउनिस पर आइसिंग लगाने के बाद हम इसके उपर अख्रोड लगा देंगे ब्राउनिस को थोड़ी देर के लिए मैं फ्रिश में रखोंगे ताकि इसकी आइसिंग सेट हो जए ब्राउनिस बिल्कुल तयार है फ्रिश में तकरीब दस मनेट तर मैंने इसको रखा है जिसके बाद इसका जो हमने इस पर आइसिंग लगाई है वह बहुत अक्सी तरह से सेट हो चुकी है यह एक ऐसी ब्राउनिस है कि जिसमें नहीं तौंडो का इस्तमाल हुआ है और नहीं इसके अदर मैंने अवन का जो है वो इस्तमाल किया है बहुत ही मज़दार और बहुत ही लजीज यह ब्राउनिस है जो कि जट पर तियार हो जाती है मेरी ये रैस्प्रल् maturity आपको पसंद आए।ो मैरी चैनल को जरूरा सब्सक्राइब केजिए, लाइक केजिए और शियर केजिए सब्सक्राइब के साथ बेल एकॉन को जुरू प्रेस करें और के अप्शन पर क्लिक करें ताकि हानाने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके